चलिए लेसन रीड करते हैं। लीक से खिसके अपने पूर्वजों में माँ और नानी ही नहीं होती तो गनीमत रहती। पर अपनी एक परनानी भी थी जिन्हें कतार से बाहर चलने का शौक था। उन्होंने व्रत ले रखा था कि अगर खुदा के फजल से उनके पास कभी दो से ज़्यादा धोतियाँ हो जाएगी तो वे तीसरी दान कर देगी। जैन समाज में अपरिग्रह की सनक बिरादरी बाहर हरकत नहीं मानी जाती, इसलिए वहाँ तक तो ठीक था, पर उनका असली जलवा तब देखने को मिला जब मेरी माँ पहली बार गर्भवती हुई। मेरी परदादी ने मंदिर में जाकर मन्नत मांगी थी। मेरी परदादी ने मंदिर में जाकर मन्नत मांगी कि उनकी पतहू, उनके पतहू का पहला बच्चा लड़की हो। यह गैर रवायती मन्नत मांगकर मन्नत मांगकर ही उन्हें चैन नहीं मिला, उन्हें चैन नहीं पड़ा। उसे भगवान और अपने बीच पोशीदा रखने के बजाय सरेआम उसका ऐलान कर दिया। लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए। उनके फितूर की कोई वाजिब वजह ढूंढने से ढूंढे न मिली। यह भी नहीं, यह भी नहीं कह सकते थे कि खानदान में पुश्तों से कन्या पैदा नहीं हुई थी, इसलिए माँ इसलिए माँ जी बेचारी कन्यादान के पुण्य के अभाव को पूरा करने के चक्कर में थी, क्योंकि पिताजी की पिताजी की ही नहीं दादी जी की भी बहन मौजूद थी। हाँ, पहले बच्चा हर बहू का बेटा होता रहा था। खैर, माँ जी ने अपनी माँ जी ने अपनी तरफ से कोई सफाई नहीं दी, बल्कि बस्तूर कोई सफाई नहीं दी, बल्कि बस्तूर मंदिर जाकर मन्नत दोहराती मन्नत दोहराती रही। पूरा नकुड़ गांव जानता था कि माँ जी का भगवान के साथ सीधा सीधा तार जुड़ा था, जुड़ा हुआ है, बेतार का तार। इधर वह तार खींचती, उधर टन्न से तथास्तु बजता। मेरी दादी तो पहली मर्तबा में ही तैयार हो गई थी कि गोदी में खेलेगी तो पोती, पर माँ जी की आरज़ू किस कदर रंग लाएगी उसका उन्हें भी गुमान न रहा होगा।
लड़की की गैर वाजिब जुस्तजू सुन, लड़की की गैर वाजिब जुस्तजू सुन भगवान कुछ ऐसी अफरा तफरी में आ गए कि एक न दो, पूरी पाँच कन्याएँ एक के बाद एक धरती पे उतार दी। भगवान को क्या कहे? माँ जी के सामने तो नामी चोर भी अफरा तफरी में आ जाते थे। माँ जी और नामी चोर का किस्सा होश संभालने के बाद मैंने कई बार सुना था। चोर के दीदार की खुशनसीबी भी हाथ आई थी। चलिए देखते हैं लेखिका क्या कहती है। अब यहाँ लेखिका अपने परदादी के बारे में बता रही है। वह कहती है कि उनकी परदादी को कुछ हटकर करने की आदत थी। उन्होंने खुद से, उन्होंने खुद से एक प्रॉमिस किया था कि अगर ईश्वर के आशीर्वाद से उनके पास दो से ज़्यादा साड़ियाँ रही तो वह तीसरी साड़ी दान कर देगी। लेखिका कहती है, उनका असली शान असली शान, असली तेवर तब देखने को मिली जब मेरी माँ फ़र्स्ट टाइम पहली बार गर्भवती गर्भवती थी, प्रेग्नेंट थी। मेरी परदादी ने यह मन्नत मांगी थी कि उनकी पहली संतान मतलब मेरी माँ की पहली संतान, लेखिका की माँ की पहली संतान लड़की हो। और तो और उन्होंने यह उन्होंने यह मन्नत मांगी है, यह सभी को सभी को पूरे गाँव को बता दिया था। और वे भगवान को हमेशा याद दिलाती थी कि उन्हें लड़की हो। ऐसा नहीं कि हमारे परिवार में लड़की लड़कियाँ नहीं थी, बहुत लड़कियाँ थी हमारे परिवार में। मेरे पिताजी की बहन और मेरी दादी की बहन भी थी हमारे समय। फिर भी न जाने क्यों उन्होंने मन्नत मांगी थी कि उनके इस मन्नत मांगी थी, उनके इस रवैये का किसी को पता न चला। उनके और भगवान के बीच कुछ ज़्यादा ही गहरी दोस्ती थी, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि उनकी मांगी मन्नत इतनी कारगर सिद्ध हुई कि एक नहीं, दो नहीं, पूरी पाँच लड़कियाँ हुई मेरी माँ को। अब भगवान को क्या कहे, पर दादी के सामने तो चोर भी असमंजस में पड़ जाते थे।
अब भगवान को क्या कहे? पर दादी के सामने तो चोर भी असमंजस में पड़ जाते थे। यह किस्सा मैंने मैंने मिस लेखिका ने अपने, यह किस्सा मैंने मैंने मिस लेखिका ने होश संभाला तो कई बार सुना था। इसके बाद का पाठ हम कल पढ़ेंगे।